नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे Tula rashi वाले जातकों के लिए 1 अगस्त शनिवार का दिन कैसा रहेगा, व्यापार, व्यवसाय, करियर, लव लाइफ और आपके स्वास्थ्य के बारे में आपको बताएंगे तथा इस दौरान बरती जाने वाली महत्वपूर्ण सावधानियों के साथ साथ किए जाने वाले महत्वपूर्ण कार्यों के बारे में आपको बताएंगे। आपको बताएंगे आपका लकी कलर, लकी नंबर कौन सा रहने वाला है, किस प्रकार के कार्य को करना आपके लिए शुभ साबित हो सकता है, किस प्रकार से समाज वाले, घर वाले, परिवार वाले आपकी इज्जत कर सकते हैं। आपको बताएंगे आपके दुश्मनों को कब तक सज़ा मिल सकती हैं और धोखा देने वालों को कब तक आपको सज़ा प्राप्त मिल सकती हैं तथा आपको बताएंगे कि किस प्रकार से आप अपने दैनिक दिनचर्या में परिवर्तन कर सकते हैं और अपने खुशियों में इजाफा कर सकते हैं। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, आपको बताना चाहेंगे आज का दिन मिश्रित परिणाम दायक हो सकता है। मिश्रित परिणाम लेकर आया हुआ है। इस समय जो भी बोले बहुत ही सोच समझ कर बोलने का प्रयास करें। कार्यस्थल पर जल्दबाजी में निर्णय लेने से बचें। आपकी आमदनी निरंतर बनी हुई रहेंगी, लेकिन खर्चे भी बने रहेंगे। ऐसे में खर्चों को थोड़ा सा कंट्रोल आप अवश्य करें। आपको कुछ स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं का सामना भी करना पड़ सकता है। पारिवारिक माहौल को अच्छा बनाए रखने के लिए आपको चिंतन भी करने पड़ सकते हैं। समस्याओं का प्रतिरोध करने की कोशिश करें। समस्याओं को अपने ऊपर हावी न होने दें। जितना ज़्यादा हो सके आप अपने जीवन में सफलता को प्राप्त करने की अवश्य कोशिश करें। आप में से कुछ लोगों को मुश्किल हालात, बीमारी या फिर जद्दोजहद से निकलने में सफलता हासिल होंगी। आत्मशक्ति को इकट्ठा करके अंदर की सकारात्मक ऊर्जा में वृद्धि करने के लिए आपका समय उत्तम रहेगा। व्यावसायिक और व्यापारिक संदर्भ में आप पिछली गलतियों से भी सबक ले सकते हैं और अनुभवी जनों की सहायता से निर्णय लेना भी आपके लिए शुभ रहेगा। आर्थिक स्थितियां भी काफ़ी हद तक सामान्य रहेंगी। आप जीवन साथी के साथ मनोरंजक स्थलों का आनंद ले सकते हैं। प्रेम विषयों में आपकी स्थितियां यथावत बनी रहेंगी। मित्र भी इस समय आपकी भावनाओं को ठेस पहुंचा सकते हैं। ऐसे में मित्रों को भी पहचानने का मौका प्राप्त हो सकता है। आज के दिन यात्राएं आपकी अधिक हो सकती हैं। आप यात्राओं पर जा सकते हैं। आपको अपने वरिष्ठों और अधिकारियों से सहायता और पुरस्कार दोनों प्राप्त हो सकते हैं। आप अपने कार्यस्थल पर प्रशंसा के पात्र रहेंगे जो आपके संतुष्टि को बढ़ाएंगे। आर्थिक संदर्भ में त्वरित पैसा बनाने की योजनाएं या आकर्षक प्रस्तावों से दूर रहना आपके लिए बेहतर साबित होगा। इससे आने वाले महीनों में आपकी समस्याएं आपको थोड़ी सी कामकाज में थोड़ा सा गलत निर्णय भी लेना पड़ सकता है। इसलिए आप पैसों की योजनाओं से जो भी आपकी योजनाएं हैं उनको आप संभालने की अवश्य कोशिश करें। परिवार के सदस्यों के साथ आपके कुछ गलतफहमियां घरेलू माहौल को कड़वाहट बना सकती हैं। अगर किसी को प्रपोज करने की योजना है तो ऐसा करने के लिए आपका समय आदर्श रहेगा। आपके बच्चों का स्वास्थ्य भी आपके चिंता का कारण हो सकता है। ऐसे में बच्चों के सेहत का भी ध्यान अवश्य रखें। आप जीवन के सभी क्षेत्रों में सुधार कर पाएंगे और आपको यश की सहज प्रगति भी होंगी। व्यवसाय में उन्नति और आपकी वित्तीय स्थितियों में काफ़ी सुधार संभव होंगे। आप अपने वरिष्ठ अधिकारियों से परिपूर्ण रहेंगे और आप खुशहाल जीवन व्यतीत करेंगे। आपका स्वास्थ्य भी शुभ रहेगा। आप अपने परिवार के सदस्यों के साथ अच्छे समय का आनंद लेंगे। आपके पास नए अधिग्रहण हो सकते हैं जो आपके जीवन को अधिक आरामदायक बना सकता है। आपके परिवार में कुछ समारोह हो सकते हैं। परिवार वाले, घर वाले और आपकी जिम्मेदारियों का एहसास आप आसानी से कर सकते हैं। व्यवसाय व्यापार में इस राशि के जातकों के लिए एक अनुकूल अवधि होंगी। आप नई साझेदारी में प्रवेश कर सकते हैं। व्यावसायिक और आर्थिक परियोजनाएं उचित विचार और परिश्रम के बाद ही पूर्ण और संपन्न होंगी। आप महत्वपूर्ण लोगों को प्रभावित कर सकते हैं एवं उनसे संपर्क भी स्थापित कर पाएंगे। वित्तीय रूप से आपका दिन काफ़ी अच्छा रहेगा, लेकिन आपको अपने खर्चों को नियंत्रण करने की अति आवश्यकता है। आपके प्रेम संबंधों का खुलासा आपके जीवन साथी के सामने हो सकता है। इसके परिणामस्वरूप आपको अपमान और क्रोध का सामना भी करना पड़ सकता है। माता पिता से आपके आज कुछ मतभेद हो सकते हैं। ऐसे में थोड़ा सा धैर्य आप अवश्य रखें। जटिल समस्याओं का समाधान आपको अवश्य प्राप्त होगा। व्यावसायिक रूप से आपका दिन काफ़ी अच्छा रहेगा। नौकरी पेशा वाले जातकों को कोई शुभ समाचार मिल सकता है। आप अपने विचारों को दूसरों के समक्ष सकारात्मक रूप से प्रस्तुत कर पाएंगे। परीक्षा या प्रतियोगिता के माध्यम से नौकरी की तलाश करने वाले या खुद का व्यवसाय शुरू करने के इच्छुक लोगों को अपने प्रयासों में सफलता मिलेंगी। आप अपने जीवन में इच्छुक लोगों को प्रयास कर सकते हैं। व्यवसाय विस्तार की योजनाओं को भी आप आसानी से बना सकते हैं। आपके जीवन में आप सफलता को हासिल कर सकते हैं। आप अपने समर्पण और कड़ी मेहनत से दूसरों से आगे रहेंगे। पारिवारिक जीवन भी आपका सामान्य से पूर्ण रहेगा। परिवार के लोग भी आपकी इच्छा शक्ति में बढ़ोतरी कर सकते हैं और आप उत्साहपूर्वक अपने कार्यों को अंजाम देंगे। भाग्य का साथ होने से रुकी हुई परियोजनाएं प्रगति कर सकती हैं और सकारात्मक विकास होगा। वित्तीय मामले आसानी से आगे बढ़ेंगे और आय का एक अतिरिक्त स्रोत भी आपके सामने आ सकता है। सुविचारित निर्णय भविष्य में लाभ देंगी।
कोशिश करें और किसी भी संपत्ति, लंबित संपत्ति मामलों को आपस में ही सुलझा लें, परिणाम आपके पक्ष में रहेगा। आप में से कुछ लोगों को नई साझेदारी में प्रवेश करने के मौके भी प्राप्त होंगे तथा अगर आप एकल हैं यानी सिंगल हैं तो आप लोगों को एक आकर्षक प्रेम प्रस्ताव भी प्राप्त हो सकता है। चुनौतियों और कठिनाइयों के बीच आपको इन दिनों प्रगतिशील रास्ता जिनमें आपकी प्रगति हो उनको ढूंढना पड़ सकता है तथा परिश्रम ही वह चाबी हैं जो आपके सफलता के द्वार को खोल सकता है। बेकार की गतिविधियों में आप अपने समय और ऊर्जा को बर्बाद न करें। वित्तीय निर्णय लेते समय आप अपने खर्चों का ध्यान रखें। हस्ताक्षर करने से पहले सभी कानूनी दस्तावेजों को ध्यान से आप अवश्य पढ़ें। आपको समय समय पर मित्रों और शुभचिंतकों का समर्थन भी मिलता रहेगा। घरेलू जीवन भी आपका खुशहाल रहेगा। बच्चे भी आपको आनंदित कर सकते हैं। व्यावसायिक और वित्तीय प्रयासों से आपको लाभ मिलेगा। पुराने निवेशों से आपको लाभ प्राप्त हो सकता है। आप अपने पसंद के स्थान पर स्थानांतरित हो सकते हैं। व्यापार में तरक्की होंगी और आप कोई नई डील भी प्राप्त कर सकते हैं। यदि आपके पास विदेशी संपर्क हैं या निर्यात आयात में शामिल हैं तो विदेश यात्राओं की मजबूत संभावनाएं हैं। आप सामाजिक गतिविधियों में भाग ले सकते हैं और पारिवारिक जीवन भी आपका सौहार्दपूर्ण रहेगा। आपका स्वास्थ्य भी काफ़ी अच्छा रहेगा। आपका दिन आपके लिए नए अवसर लेकर आया है। आप खुद को ऊर्जा से भरे हुए महसूस कर सकते हैं। आपकी निर्णय लेने की क्षमता में वृद्धि अवश्य होंगी। पारिवारिक जीवन में परेशानियां दूर होंगी, किंतु अंत में आपके सभी पुराने झगड़े, लड़ाई दूर हो सकते हैं, निपट सकते हैं। दफ्तर में भी सभी के साथ खुशहाल माहौल बनाकर रखें। बेफिजूल के विवादों से बचें और अपने लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित करें। प्रेम संबंधों में अमर्यादित होने और संदेह करने से बचें, अन्यथा थोड़ी बहुत कहासुनी हो सकती हैं। जीवन साथी को प्यार के साथ साथ सम्मान भी देने का प्रयास आप अवश्य करें। भाग्य को अपने वास्तविक लक्ष्य से विपरीत दिशा की ओर ले जाने की ओर अग्रसर रह सकता है। आपको भाग्य का सहयोग अवश्य प्राप्त होंगे तथा भाग्य भी आपका इस समय सहयोग कर रहा है। उतावलेपन में लिया हुआ कोई भी निर्णय निश्चय ही हानि की ओर उन्मुख कर सकता है। अतः कोई भी निर्णय लेते समय धैर्य बनाए रखें और अपने जीवन में भी सकारात्मक परिणामों की प्राप्ति करने के लिए आप अवश्य प्रयास करें, अवश्य कोशिश करें। स्त्री जातकों का सहयोग मिलेगा और उनसे सलाह मशवरा करके आप किसी कार्य को कर सकते हैं जो कि आपके लिए लाभकारी रहेगा। नौकरी में परिवर्तन के लिए यही आपका सही समय नहीं है। अतः अथा स्थिति को बनाए रखने का प्रयास आप अवश्य करें तथा आपके जीवन में जो भी दुख तकलीफें, जो भी कष्ट या समस्या।
जो भी कष्ट या समस्याएं हैं उनको दूर करने की अवश्य कोशिश करें। संतान के कारण कुछ मानसिक तनाव उत्पन्न हो सकता है। वैसे कहीं से अचानक धन आने की संभावना है और धन लाभ होने की वजह से आपको काफ़ी ज़्यादा प्रसन्नता भी हासिल होंगी। आपका दिन मिश्रित परिणाम प्रदान करने वाला हो सकता है। कुछ सकारात्मक घटनाक्रम होंगे, किंतु उसका आपको पूरा लाभ न मिल पाने के कारण आप थोड़े परेशान हो सकते हैं। आपको अपने कार्यस्थल पर कुछ अतिरिक्त जिम्मेदारियां दी जा सकती हैं। बहुत सारी गतिविधियां, व्यावसायिक गतिविधियां होंगी, किंतु आपकी जितनी भी व्यावसायिक गतिविधियां होंगी वे लटक सकती हैं, अटक सकती हैं, रुक सकती हैं। आर्थिक संदर्भ में अतीत के प्रयास आपको फल दे सकते हैं। आपके सेहत में भी सुधार अवश्य होगा। पारिवारिक जीवन भी आपका खुशहाल रहेगा और बच्चे अपने अपने क्षेत्र में अच्छा कर सकते हैं। बच्चों पर भी आपको गर्व और खुशी दोनों महसूस हो सकती हैं और आप अपने समाज के लोगों को भी अपने फेवर में कर सकते हैं, अपनी सारी योजनाओं को पूरा कर सकते हैं। इस समय आपके सोचने, समझने और अपनी इच्छा शक्ति में बढ़ोतरी करने के विशेष मौके भी प्राप्त होंगे और कार्यक्षेत्र को बेहतर बनाने का प्रयास भी आप आसानी से कर सकते हैं। मित्रों, आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें तथा माता रानी का अगर आप आशीर्वाद पाना चाहते हैं तो आप किसी भी कार्य को करने से पहले माता रानी के ज़रूर याद करें और अपने घर से बाहर निकलने से पहले अपने पूर्वजों, अपने इष्ट देवता और अपने सारे देवी देवताओं के प्रणाम अवश्य करें। गौ माता के चरणों को स्पर्श।